एग्ज़ाम भी कर रहा हूँ, व्लॉगिंग भी कर रहा हूँ, मोटो व्लॉगिंग भी कर रहा हूँ, तुम्हारा भाई हर एक चीज़ कर रहा है। तो
So what's up everybody, welcome back to my YouTube channel. So आज का जो वीडियो है वो एक अलग टाइप का वीडियो है, या फिर मैं कह सकता हूँ कि ये रिव्यू वीडियो है। और रिव्यू वीडियो में मैं क्या रिव्यू करने वाला हूँ वो है एक mic adapter, GoPro का यूलांजी केस और एक mic जो ऑलरेडी मेरे हेलमेट में इंस्टॉल हो चुका है। तो बेसिकली ये जो वीडियो है इसमें ज़्यादा आपको कुछ बड़ा मैं वीडियो नहीं बनाने वाला हूँ, ये व्लॉग नहीं है, एज इन ये रिव्यू व्लॉग है। तो आप लोगों को ऑलमोस्ट आइडिया पता चल चुका है कि ये वीडियो मैं किस लिए बना रहा हूँ। सो, ये रहा है यूलांजी का माउंट, और ये जो यूलांजी का माउंट है बेसिकली हर एक GoPro Hero five, Hero six, Hero seven और हीरो एट के लिए चलता है। हीरो नाइन में ऐसे कुछ अपडेट्स अभी तक नहीं आया जिसकी वजह से गोप्रो का mic adapter उसमें नहीं चल रहा है, जिसके लिए थोड़ा डिले हो रहा है। बट I know थोड़े टाइम में एक साल या छः महीने के अंदर अंदर वो डेवलपमेंट हो जाएगी। तो अभी फ़िलहाल हम लोग जिस चीज़ के लिए बात कर रहे हैं, बहुत सारे लोग को क्वेरी था कि ये हीरो एट के लिए भी मिलता है क्या। हीरो एट के लिए सेम mic adapter लगता है, लेकिन पहले बहुत कॉस्टली था ये, अब ये कॉस्टली नहीं है तो इसकी वजह से आप लोग इसको ख़रीद सकते हैं। बीच में थोड़ा सस्ता हो गया था, लेकिन अब जो कोरोना वायरस का पैंडेमिक का सिचुएशन था उसकी वजह से वो थोड़ा महंगा हो गया है और डिमांड अभी थोड़ी उसकी कम हो गई है और प्राइस ज़्यादा बढ़ चुका है। तो ये सीन्स है। तो पहले इसको मैं माउंट करता हूँ। माउंट करना ईजी है, इसमें माउंट कर दिए। माउंट करने के बाद क्या करना है आप लोगों को, इसका जो केस है, ये केस है, इसको बस ऐसे ही स्लाइड इन कर देना है बहुत ईजीली। और ये आप लोगों को हेल्पफुल होगा जो मोटो व्लॉगिंग कर रहे हैं, जो लोग अभी नया व्लॉगिंग चैनल चालू कर रहे हैं और उनको गोप्रो ही चाहिए, तो गोप्रो के लिए यूलांजी केस ज़रूरी पड़ता है, क्योंकि फिर वो जो mic adapter है उसको आप फिट करके रख सकते हैं। तो ये फिट हो चुका है। अभी हम लोग को चाहिए mic adapter, क्योंकि mic adapter के बिना तो काम होने ही नहीं वाला है। तो ये जो mic adapter है मैंने ले दिया है और मुझे ये ऑलमोस्ट एक साल के बाद मिला है, क्योंकि बहुत महंगा था वो टाइम पे, ऑलमोस्ट एट या नाइन थाउजेंड का आता था। अब ये हो चुका है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। बीच में इसका प्राइस था थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड कुछ। तो प्राइस इसका अप डाउन होते रहता है जैसे शेयर मार्केट होता है। तो बहुत से लोगों को ऐसी भी क्वेरी होगी कि यार mic adapter का सेटअप कैसा मतलब आवाज़ करता है और ट्रैफिक रियल ट्रैफिक कंडीशंस में कैसे आवाज़ करता है। तो आप लोग को टेस्टिंग शॉट अभी देखने को मिलेगा और देख के थोड़ा बता देना कि कमेंट सेक्शन में और इसमें और क्या चेंजेस कर सकता हूँ, क्योंकि मैं भी इस चीज़ में नया हूँ। तो आप लोग को भी मैं हेल्पफुल चीज़ें बताया हूँ और आप लोग भी थोड़ा मुझे हेल्पफुल चीज़ें कमेंट सेक्शन में बता दो, तो उस हिसाब से मैं mic adapter और हेलमेट का थोड़ा जुगलबंदी करके अच्छे से फिट कर दूंगा अपने आप को उसके अंदर।
तो ये जो mic adapter है ये बहुत अच्छे तरीके से लग चुका है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि आवाज़ भी अच्छा आ रहा है, सुन भी सकते हैं अच्छे से। तो ये mic adapter अच्छे से लग चुका है और ये थोड़ा हैवी हो जाता है, हेलमेट आगे पीछे होता है, देख रहे हो हेलमेट ऐसा ढीला हो गया मेरा भी। तो I am thinking to buy a new helmet, maybe बहुत जल्द बाय करेंगे। ये अपना छोटा सा सेटअप गरीबों वाला, और बाइक तो गरीबों वाली नहीं है लेकिन सेटअप थोड़ा गरीबों वाला है। I think so आप लोग को भी पता चल रहा है कि हसल क्या है। तो चलो यार चलते हैं एंड let's begin. अपना व्लॉगिंग सेटअप को अभी अंदर रखते हैं बैग में और फ़ोन को थोड़ा चार्ज रखेंगे क्योंकि अभी मेरे को एग्ज़ाम के लिए भी निकलना है। एग्ज़ाम भी कर रहा हूँ, व्लॉगिंग भी कर रहा हूँ, मोटो व्लॉगिंग भी कर रहा हूँ, तुम्हारा भाई हर एक चीज़ कर रहा है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, मैं तो नहीं देख पा रहा हूँ लेकिन आप लोग जैसे देख सकते हैं उस हिसाब से जो मोटो व्लॉगिंग सेटअप है ये अच्छा हो गया, वाइड एंगल भी हो गया एकदम मस्त भीड़ू। ठीक है, तो अभी चलते हैं, अपनी बाइक को चालू करते हैं और आप लोग को बताते हैं। ये बाइक बंद हो जाती है बीच बीच में, गर्मी बहुत हो गई है, कभी रात को ठंडी होती है, सुबह गर्मी होती है, सिचुएशन ऐसी ही ढलते रहता है और आम आदमी उसमें घिसते रहता है। हेलमेट हैवी हो रहा है यार मेरा mic adapter की वजह से, या फिर हेलमेट मेरे लिए मेरे को छोटा लेना पड़ेगा, कंक्लूजन यही हो सकता है क्योंकि हेलमेट डाउन जा रहा है और राइड में मैं हेलमेट ऐसे प्रिजर्व करके नहीं रख सकता, मतलब मैं ऐसा झेल नहीं सकता हेलमेट को कि बार बार हेलमेट डाउन जाए। हैवी हो गया है सेटअप, पहले हैवी नहीं था, मतलब mic adapter लगाने के बाद हुआ ये, पहले तो मतलब जम जाता था अच्छे से। ये देखो ये वाले पता नहीं क्यों आ गए मुंबई में। अभी लोकल ट्रेन चालू हो जाएगी तो थोड़ा तो टेंशन कम होगा। एस टी बसें लाने का ज़रूरत नहीं था मेरे हिसाब से, तो मैं भी अपना ओपिनियन दे सकता हूँ। आप लोग अपने हिसाब से हेलमेट भी लेना, लार्ज हेलमेट मत लेके बैठ जाना कि मेरे ऐसे मेरा हेलमेट बार बार नीचे जा रहा है, साइड में पार्क करके मेरे को निकलवाना पड़ेगा। सो गाइस, हमने इसमें थोड़ी बहुत माइनर अप डाउन किया है जिसकी वजह से अब मेरे को कोई टेंशन नहीं आता है। अब मतलब आपको भी mic के इसमें कोई टेंशन नहीं आएगा सुनने के लिए, बेटर वॉइस क्वालिटी है ना। तो सब कुछ मिल रहा है तो यार थोड़ा ऐसा लाइक का भी बटन ठोक दो क्योंकि एफर्ट लगे हैं और तेल भी खर्चा हुआ है, mic adapter में भी खर्चे हो गए, खर्चे ही खर्चे हो रहे हैं सिर्फ। तो यार थोड़ा आपको भी मालूम है, मुझे भी पता है ड्रिल क्या है, तो प्लीज़ कर दीजिए ये वाला चीज़। <laughs>
तो ये वीडियो आप लोगों को कोई भी रीज़न से अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को, और नए हो तो बेल आइकन दबाना मत भूलना क्योंकि ये चैनल पे मैं बहुत सारे वीडियोस डालते रहता हूँ हर हफ्ते। और ये संडे राइड को भी मैं जा रहा हूँ, प्लान चालू है, पता नहीं प्लान सक्सेसफुल होगा नहीं होगा। अगर सक्सेसफुल हुआ तो मैं व्लॉग डाल दूंगा यूट्यूब पे और आप लोगों को पता चल जाएगा अपने बेल आइकन के देवता के वजह से। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए शब्बा खैर, बाय बाय। सो सो हम लोगों ने mic adapter ले लिया है और mic adapter बहुत मेरे को मतलब मशक्क़त के बाद मिला है, ऑलमोस्ट मुझे एक साल के लिए चाहिए। तो बेसिकली आपको बस चाहिए वो है, इतनी गाड़ियाँ आ रही हैं।